हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया है जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सर दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। इस साल का आखिरी हफ्ते में हम लोग यहाँ पे वर्क कर रहे हैं और जैसे मैंने आप लोगों को बताया ये जो आखिरी हफ्ता जो रहता है वो स्पेशल क्यों रहता है? यस, यूजुअली हम लोग को तेज़ी देखने को मिल जाती है, जिसको हम लोग santa Claus rally के नाम से यहाँ पे जानते हैं। हालांकि मैं हमेशा इस बात का जिक्र कर चुका हूँ कि Santa Claus rally प्रोबेबिलिटी के हिसाब से 70 टू 80% सक्सेस रेशो के हिसाब से चलती है। एंड फिलहाल करंट सिनेरियो के हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो अभी तक अगर हम लोग देखे जाए तो Santa Claus rally फिलहाल तो बाजार में बनी हुई है, जो कि आज के दिन भी SENSEX आप देख सकते हो लगभग 350 पॉइंट भागते हुए देखने को मिला है। एंड NIFTY की अगर हम लोग बात करें तो 100 पॉइंट से भी ज़्यादा हम लोग को NIFTY की तेज़ी देखने को यहाँ पे मिली है। सो डेफिनेटली जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि Santa Claus rally 5+2 मतलब दिसंबर के 5 दिन, जनवरी के पहले 2 दिन, इसी को मिलाकर होता है Santa Claus rally. तो अभी तक के हिसाब से 7 में से 2 दिन तो NIFTY ने, इंडेक्स ने अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया है। अभी आगे क्या होगा वो डिपेंड करता है, क्योंकि अभी धीमे धीमे करके विदेश के बाजार हम लोग को कुछ बाजार ओपन होते हुए देखने को मिलेंगे, कुछ बाजार में आज भी हम लोग को छुट्टी देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। सो यहाँ पे अगर देखा गया दोस्तों तो आज के दिन भी अच्छा परफॉर्मेंस है। एंड यहाँ पे apart from Santa Claus rally कुछ एक और हम लोग को अच्छी खबर, मतलब मार्केट के हिसाब से अच्छी खबर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है, तो वो भी हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि मार्केट के लिए कोई नेगेटिव न्यूज़ ना होना यही सबसे बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ रहती है। एंड वही सिनेरियो फिलहाल तो हम लोग को आज के दिन भी देखने को मिला। आज के दिन मतलब क्या कि ड्यूरिंग द मार्केट अननेसेसरली बाजार को पैनिक करने के लिए कोई नेगेटिव न्यूज़ नहीं मिली, राइट। तो इसी के चलते इंडेक्स हमारा अच्छा खासा परफॉर्मेंस देते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। प्लस अगर हम लोग बात करें अभी अमेरिकन बाजार हम लोग को कल के दिन तो यहाँ पे क्या देखने को मिले थे, छुट्टी थी, क्लोजिंग थी, तो इसीलिए हमारे दिन जो ओपनिंग हुआ NIFTY का वो आप देख सकते हो धमाकेदार हम लोग को ओपनिंग देखने को मिला, गैप अप, शानदार गैप अप देखने को मिला था, राइट। सो ये एक पॉइंट है जो कि आपको पता होना चाहिए। अभी अमेरिकन बाजार की बात करें तो अभी से हम लोग को अच्छा खासा परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। फ्यूचर्स आप देख सकते हैं अमेरिकन बाजार के स्टार्ट हो चुके हैं एंड वो फिलहाल सवा दो सौ पॉइंट हम लोग को भागते हुए देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि वहाँ पर भी सेम सिनेरियो रहता है, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर मैक्सिमम हम लोग को छुट्टी पे जाते हुए देखने को मिल जाते हैं। तो ये धारणा है, ये मानना है हिस्ट्री के मुताबिक कि आखिरी हफ्ता एंड जनवरी के पहले 2 दिन बाजार में यूजुअली कम दबाव हम लोग को देखने को आप मिल जाता है। सो इसी को हम लोग Santa Claus rally बोलते हैं। एंड फिलहाल तो ऐसी मतलब जो पाथ हम लोग को देखने को मिल रहा है उसी के ऊपर बाजार चलते हुए देखने को मिल रहा है। प्लस अगर हम लोग यूरोपियन बाजार की बात करें तो आप देख सकते हैं फुटसी तो अभी तक चालू नहीं हुआ है, यहाँ पे क्लोज ही है।
जर्मनी का बाजार एंड फ्रांस का बाजार फिलहाल तो चल रहा है एंड सम हाउ हम लोग को वहाँ पर भी हरा निशानी देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो जैसे मैंने कहा कि बाजार के लिए कोई नेगेटिव न्यूज़ देखने को नहीं मिली। यहाँ पे अगर किसी में अगर लाल निशान देखने को मिल जाता है तो अननेसेसरली पैनिक फैलने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तो छोटा मोटा दबाव यहाँ पे आ सकता है। तो कलेक्टिवली अगर हम लोग देखा गया तो बाजार अच्छी तरीके से चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड सबसे मेन गोल्डन पॉइंट क्या है कि इंडियन मार्केट में इंटरनली एज सच कोई गड़बड़ी नहीं है। विदेश के बाजार की अगर हम लोग बात करें वहाँ पे रिसेशन है, इन्फ्लेशन काबू में नहीं आ रहा है, बहुत सारी दिक्कतें हैं। बट इंडिया की अगर हम लोग बात करें, हमें कोई इंटरनली एज सच कोई डैमेज वाली खबर नहीं है। हम लोग विदेश के बाजार के प्रेशर के चलते च, मतलब गिर रहे हैं और ये ऑलरेडी हम लोग यहाँ पे देख चुके हैं। सो ये तो सारी चीज़ें वैसे तो हम लोग को पुरानी होती हुई देखने को मिली। सो आज के दिन की अगर हम लोग बात करें, कौन सी अलग हटकर न्यूज़ यहाँ पे हम लोग को देखने को मिली जिसके चलते मतलब मार्केट को क्या मिला, थोड़ा बहुत सहारा मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। एंड वो खबर है दोस्तों CHINA से रिलेटेड। यस, खबर सुन के आपको लगेगा सर ये क्या हो रहा है करके, बट मार्केट के हिसाब से ये खबर पॉजिटिव है। एंड इसका प्रूफ भी मैं आपको दिखाऊंगा कि ये CHINA से रिलेटेड ही खबर के चलते ये थोड़ी सी पॉजिटिविटी यहाँ पे बाजार में बनी हुई है। मतलब सबसे मेन चीज़ दोस्तों, अभी आप देख सकते हैं कि CHINA में क्या कोविड से रिलेटेड चीज़ें हम लोग को देखने को मिल जाती है। तो China end Covid quarantine for travellers in January, इससे रिलेटेड अनाउंसमेंट हो चुका है। यस, पहले यहाँ पे बहुत ज़्यादा वो रिस्ट्रिक्शंस लेकर चलते थे CHINA, जीरो कोविड पॉलिसी, उसके तहत भी प्लस कोई बाहर से आया तो उनको क्वारंटाइन करना, वो सब अभी CHINA खत्म करने जा रहा है जनवरी ऑनवर्ड्स। Then जैसे मैंने आप लोगों को बोला जीरो कोविड पॉलिसी, तो इससे रिलेटेड भी जो रेस्ट्रिक्शंस थे वो भी अभी उन्होंने यहाँ पे हटा दिया। आखिरी जो जीरो कोविड पॉलिसी कब था वो भी उन्होंने यहाँ पे फिलहाल तो हटा दिया है। मतलब डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं CHINA यहाँ पे क्या कर रहा है, अपनी इकोनॉमी को अभी रीओपन करते हुए देखने को मिल रहा है पूरी तरीके से। जैसे मैंने कहा शुरुआत में कि सुनने के लिए ऐसा लगेगा अरे वहाँ पे तो कोविड का इतना बड़ा तांडव चल रहा है और ये कर क्या रहे हैं। सो ऑलरेडी उन्होंने गलती की थी पहले ही कि सब कुछ लॉक करके अगर आप चलोगे तो ऐसा कभी कोविड खत्म नहीं होता है, राइट। इसके चलते लोगों की इम्यूनिटी के ऊपर इंपैक्ट पड़ता है, तो इसलिए अभी वो सब कुछ यहाँ पे ओपन करते यहाँ पे जा रहे हैं। अगर CHINA यहाँ पे ओपन हो जाता है तो बिजनेसेस रन करते हुए देखने को मिलेंगे। एंड इसी चीज़ के चलते हम लोगों को यहाँ पे आज के दिन मेटल सेक्टर में ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली। और भी अलग अलग रीजन है, बट मेजर जो रीज़न था वो CHINA से रिलेटेड ही रहता है, इसलिए मैं मेटल सेक्टर को ज़्यादा ट्रैक यहाँ पे नहीं करता हूँ, राइट। प्लस कमोडिटीज़ में भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं, बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशंस रहता है। सो, यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि मेटल सेक्टर, मतलब मैं थोड़ा सा आपको इंडेक्स भी दिखा दूँ। ये देखिए इंडाइसेस मैंने ओपन कर दिए हैं, सभी सेक्टर में देखेंगे तो आज के दिन आपको मेटल ज़्यादा सवा चार परसेंट भागा है। मैं थोड़ा सा इसके ऊपर क्लिक भी कर लेता हूँ मेटल के ऊपर, तो देखिए सभी के सभी एक सिर्फ एक ही स्टॉक को छोड़कर बाकी सभी के सभी में आप लोगों को ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। ये इंडिकेशन है कि CHINA ने जो अनाउंसमेंट दिया है ऑफिशियली कि वो रेस्ट्रिक्शन सब कुछ यहाँ पे हटा रहे करके, तो इसके चलते बिजनेसेस चलेंगे, तो मेटल सेक्टर में हम लोग को एक खुशहाली देखने को यहाँ पे मिली है। तो डेफिनेटली मार्केट को इसमें क्या अच्छा लगता है, मार्केट को एक ही चीज़ अच्छा लगता है, क्योंकि देखिए हम इस चीज़ को डिनाई नहीं कर सकते दोस्तों कि CHINA आज भी करंट सिनेरियो में मैन्युफैक्चरिंग का हब है। हाँ, उसकी पावर जो पहले जो चार्म था वो अभी ज़बरदस्त कम यहाँ पे हो चुका है। हर कोई ऑल्टरनेटिव यहाँ पे ढूंढ रहा है, जैसे कि एप्पल ने क्लियर कट यह बात बोली थी कि हम लोग किसी भी एक कंट्री के ऊपर निर्भर नहीं रह सकते, क्योंकि अगर उस कंट्री में कुछ हुआ तो डेफिनेटली उनके प्रोडक्शन के ऊपर इंपैक्ट आ जाता है। तो इसलिए वो अपने प्रोडक्शन को भी डाइवर्सिफाइड कर रहे हैं। तो इसलिए अभी CHINA का जो मैन्युफैक्चरिंग हब का जो चार्म था वो अभी हम लोग को धीमे धीमे कम हो रहा है, बट अभी भी देखा गया तो CHINA अभी भी लीडिंग ही हम लोग को करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो CHINA में अगर ये सारी चीज़ें अगर रीओपन हो जाती है तो बिजनेसेस के लिए अच्छी बात होती है, सप्लाई चेन के लिए अच्छी बात होती है कि कोई चीज़ें रुकेगी नहीं करके। अगर CHINA यहाँ पे इन चीज़ों के चलते लॉकडाउन में चला गया, रेस्ट्रिक्शन में चला गया, तो पूरे दुनिया भर के जो इकोसिस्टम है, सप्लाई चेन है, उसके ऊपर हम लोग को इंपैक्ट आते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो फिलहाल इन सारी चीज़ों के ऊपर की पाबंदियाँ CHINA ने हटा दी है एंड इसी के चलते आज के दिन का इसका सबसे बड़ा इंडिकेशन यही है कि मेटल सेक्टर हम लोग को अच्छे खासे भागते हुए देखने को यहाँ पे मिले हैं। सो ये जो खबर थी इसके चलते मतलब बाजार को क्या थोड़ा बहुत यहाँ पे राहत मिला एंड चलो ये राहत वाली खबर नहीं आई तो भी चलेगा, कोई नेगेटिव खबर नहीं आनी चाहिए। इसी के चलते यहाँ पे हम लोग को बाजार में अच्छे खासा परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। और ये सारी चीज़ें मैं डिटेल में क्यों कवर कर रहा हूँ, क्योंकि आज के दिन की अगर हम लोग बात करें, bank Nifty okay okay performance दे रहा था, मतलब इतना भी कोई सुपर डुपर नहीं, हाफ परसेंट के आसपास ही भागते हुए देखने को मिला था, बट उसके बावजूद हम लोग को बाकी सेक्टर की ओर से अच्छा खासा सपोर्ट मिला, इसलिए हमारा टोटल जो रिजल्ट रहा है NIFTY का वो बहुत ही अच्छा खासा यहाँ पे रहा है। सो जैसे मैंने कहा कि santa claus rally फिलहाल तो अभी भी बाजार में देखने को यहाँ पे मिल रही है। जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि मार्केट है दोस्तों, STOCK MARKET है, एक सेकंड भी काफ़ी होता है मतलब यहाँ पे नाव पलटने के लिए, बट फिलहाल के सिनेरियो के हिसाब से सात में से दो दिन तो फिलहाल तो इंडियन मार्केट में अच्छे ही देखने को यहाँ पे हम लोगों को फिलहाल तो मिल रहे हैं। एंड santa claus rally का ये अर्थ नहीं होता है दोस्तों, मैं अगेन कहना चाहूँगा, मैं कुछ कमेंट्स पढ़ता हूँ तो इसका अर्थ ये नहीं होता है दोस्तों कि हर दिन मतलब सातों के सात दिन बाजार में तेजी रहेगी, नहीं। santa claus rally का अर्थ ये होता है कि अगर आप ये दिसंबर के पाँच दिन से लेके जैन के पहले दिन, इन सात दिन का अगर आप लोग ओवरऑल एग्रीगेट परफॉर्मेंस देखोगे तो वह हरे निशान में रहेगा, उसको बोलते हैं santa claus rally. इसका अर्थ ये नहीं कि हर एक दिन आप लोगों को सिर्फ हरे चार्ट पैटर्न्स देखने को मिलेंगे, नहीं। यहाँ पे ऐसे भी हो सकता है कि दो मतलब दो से तीन हरे चार्ट पैटर्न्स, देन दो लाल चार्ट पैटर्न, देन वापस हरे chart pattern, right. Aggregate performance देखने की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ। तो ये भी कुछ जो गलत आप कॉन्सेप्ट यहाँ पे लेकर चल रहे थे उसको भी दूर करने की कोशिश यहाँ पे मैंने की है। सो ये पॉइंट भी आपको पता होना चाहिए। एंड जाते जाते थोड़ा सा एक बार ऑप्शन चेन के ऊपर थोड़ा सा फोकस कर लेते हैं, थोड़ा मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ यहाँ पे, क्योंकि जब जब भी मार्केट क्लोज हो जाता है कभी-कभी अपडेट होने के लिए टाइम लगता है। एनीवेज, तो नो डाउट इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है कि बाजार जो अठारह हज़ार का लेवल रहेगा, अठारह हज़ार and eighteen thousand one hundred, so yes वहाँ पे भी अभी हम लोग को अच्छे खासे सपोर्ट, मतलब बोलते हैं ना, फिलहाल तो अभी बिल्ट होते हुए देखने को मिल रहे हैं। अठारह हज़ार लेवल वापस हम लोग को अच्छी तरीके से अभी मतलब सेकंड डे यहाँ पे हो चुका है, उसको और भी मजबूत यहाँ पे किया जा रहा है। एंड रेसिस्टेंस की अगर बात करें दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा हाईली कंफ्यूजन देखने को मिल रहा है, कोई भी एक प्रॉपर लेवल हम लोगों को वैसे देखने को नहीं मिल रहा है, बट अगर पुराना ही रेसिस्टेंस अगर पकड़ कर चलना है तो अभी जो जिस लेवल पे हम लोग चल रहे हैं अठारह दो सौ, मतलब उसको तोड़ने की बात यहाँ पे कर रहे हैं, वही फिलहाल का लेवल हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। ये लेवल चेंज होते रहते हैं, आपको पता है मार्केट है, बहुत अच्छी खबर आ जाएंगी तो ईजिली ये लेवल फटाफट फटाफट चेंज भी हो जाएंगे, बुरी खबर आएगी तो आपको पता ही है निचले लेवल भी फटाफट चेंज होना स्टार्ट कर देते हैं। बट ओवरऑल सिनेरियो के हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस इंडियन मार्केट में पिछले हम लोग को दो दिन में देखने को मिले। अभी ग्लोबल मार्केट वापस स्टार्ट यहाँ पे होने जा रहे हैं, तो इसी के चलते आप लोगों ने थोड़ा सा अलर्ट भी रहना चाहिए, ये भी पॉइंट मैं आपको ज़रूर मेंशन करना चाहूँगा। सो आशा करता हूँ दोस्तों जो मेन खबर थी वो मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दी। जैसे मैंने आप लोगों को कहा बाकी santa claus rally, बाकी की चीज़ें, वो सारी चीज़ें ठीक ही है, बट आज के दिन ये CHINA से जो एडिशनल हम लोग को पॉजिटिव न्यूज़ देखने को मिली मार्केट के हिसाब से, उसके चलते हम लोग को मेटल सेक्टर में अच्छी तेज़ी देखने को मिली एंड ओवरऑल बाजार का भी मूड थोड़ा बहुत हम लोग को एग्रीगेट बेसिस के ऊपर सुधरते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो हम लोग यही प्रे करेंगे कि बाजार में अननेसेसरली कोई पैनिक नहीं आना चाहिए। विदेश के बाजार हमें सपोर्ट ना करे तो भी चल जाएगा, हमारा मार्केट वैसे ही पहले से स्ट्रांग है, बट कोई नेगेटिविटी ना डाल दे, बस यही प्रे हम लोग को करके यहाँ पे आगे बढ़ना है। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएगी। पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएंगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे लेक्चर्स मेरे साइड से आप लोगों को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।